वाक्य का संसलेशन, मिस्रित या मिश्र मिस्रित वाक्य का संसलेशन, इसमें क्या था नियम में? मिस्रित बनाते समय हमने क्या करना था? कि एक से अधिक वाक्य हों और उसमें एक पर्थान वाक्य हों सेस आस्रित वाक्य होने चाहिए और व्यादी कर समूचे बोदक से वो जुड़ने चाहिए तो इसमें व्यादी कर समूचे बोदक से जोड़ेंगे वह वहाँ एक से अधिक उपवाक्य होने चाहिए और उनमें एक परधान उपवाक्य होने चाहिए तो हम उसका संसलेशन करेंगे देखिए वह वहाँ एक घर था पहला बना देते हैं वहाँ एक घर था इसी में आगे पूर्ण गराम ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे पूर्ण गराम के बाद भी लिख सकते हैं वह घर चोटा सा था अग इसके बाद उसका आगे का यहाँ कर लेते हैं यहाँ लिख देते हैं घर के चार और फूल थे इसी का है पूर्ण गराम के बाद घर के चारो और फूल थे अब इसी को बना लेके हमारे पास वहाँ एक घर था वह घर चोटा सा था घर के चारो और फूल थे हमारे पास अग क्या है एक से अधिक उपवाट के हैं तो इसमें हम क्या करेंगे अब एक उसको देखेंगी हमारे पास क्या है यूजच्चिन से जोडेंगे इसको लेगे वहां ये अभ्यास करना होगा लगातार अभ्यास करना होगा तब मिस्रित वाक्या संसलेशन आपको करना आएगा वहाँ हमने आजूल दिया वहाँ तो उसके बार एक छोटा सा घर था एक छोटे को यहाँ ले आएंगे एक, क्योंकि यहाँ पर घर है, यहाँ घर है तो दोनों को एक हमारा विशेशन एक छोटा सा घर था अब इसको और हमारा दूसरा योजक्चिन हमें चाहिए ठीक है थोटा सा घर था जिसके इस से जोड़ा है वाक्य विशेशन हो जाएगा जिसके चारों और पूल थे बन गया यहां पर टीन गहर्कों हमे बारबाल संड्या A का प्रियुक्फोरा था हमने एक लिया वहाँ एक छोटा साग घर था जिसके चारों और पूल थे तो वहने अर्फ ने देरा क्या जिसके चारोर फूल थे यह अपका परधान उपवाके है क्योंकि जिसके से जुड़ा है अगला वाक्य देख सकते हैं हम एक और देख लेते हैं वह सुभे देर तक जागा था सुभे देर से उठा वह रात देर तक जागा था यहां लिख देती हूं वह सुभे देर से उठा इसका संस्लेशन कैसे करेंगे आप इसका संस्लेशन दो वाके हैं हमारे पास वह देर रात तक जागा था सुभे देर से उठा आप यह देखो वह वह दो कॉमन और देर से यहां पॉमन तो अब हमें इसको किसी जोड़ना है वह जोगातियों लेंगे पहले हम क्या ले आएंगे परधान उपवाक्ये को पहले ले आएंगे तो हमारा परधान उपवाक्ये सुभे देर से उठा सुभे देर से उठा अपने आप में पूर्ण विल्कुल पूर्ण वाक्ये हैं क्योंकि कारण है तू कारण है तू मिश्र क्योंकि क्या था आगे देर रात तक जागा था देर रात तक जागा था ये हमारा मिश्रित वाक्ये तो हमारा अब वाक्ये संसलेशन एंड विस्लेशन दोनों कम्प्लीट हुए बोत हार कम्प्लीट और अब मैंने यह बोला था और हम साथ में भी वाक्ये संसलेशन देख लेते हैं अब मैं यहां लिख देती हूं सरल संयोक्त यह वाक्य प्रिवर्तन भी हो जाएगा आपका एक तरह से संयोक्त निश्र मैं शोट फोर में लिख देती हूं वाक्य संसली शन वाक्य संसली शन तो यह आपका यहां आजाएगा अब तीनो को देखेंगे एक वाक्य ले लेते हैं पहले गनित ठीक है पहले एक वाक्य को तीनो में करते चलेंगे तीनो के तीनो में हो जाएगात गनित में एक कठिन प्रशन था, एक वाक्य है, गणित में एक कठिन प्रसन था, उस प्रसन को, मैंने उस प्रसन को कोई भी हल ने कर सका, उस प्रसन को कोई भी हल ने कर सका, तो हमारे पास क्या था, गणित में एक कठिन प्रसन था, उस प्रसन को कोई भी हल ने कर सका, इसका हम सब से पहले सरल वाक्य बनाते हैं, सरल, सरल वाक्य बनाते हैं, कैसे बन जाएगा, सीधा आजाएगा, तो एक क्रिया कर सके, इसमें से मुक्र क्रिया हम चुन लेंगे, ने कर सका, ठीक है, तो यहाँ पर क्रिया नहीं है, यहाँ पर था साहक क्रिया है, से इक क्रिया तो उसको हम कैसे करेंगे, गनित में, गनित में, एक कथिन, गनित में, एक कथिन, प्रसन, ठीक है, तो आम यहाँ भी भक्तिची न लेंगे, प्रसन को कोई भी हल ने कर सका, तो इसमें आ जाएगा, कथिन प्रसन को कोई भी हल ने कर सका, गनित में, एक कथिन प्रसन को, विवक्ति लेंगे, को, कोई, भी, हल, ने, कर, सका, अब देखिए, इसी का सयूंत, सयूक्त बनाते हैं, सयूक्त वाक्य, इसमें क्या जाएगा, सयूक्त वाक्य के अंदर, इसी को चेंज परेंगे तब हम, गनित में एक कथिन परसन था, उसे कोई हल ने कर सका, गनित में एक कथिन खा, और, ठीक है, इसके अंदर, और, कोगट आ देंगे, उसे कोई भी हल ने कर सका, ठीक है, यह आ जाएगा आपका सरल वाक्य है, अब इसी का मिश्र देखते हैं, गनित में एक कथिन परसन था, यह आ जाएगा मिश्र, गनित में एक कथिन परसन था, किस से जोड़ेंगे, व्यादी गन्ची नसी था, जिसे, कोई भी हल ने कर सका, उमीद करते हूँ आपको, वाक्य संसलेशन समझ में आ गया होगा, गनित में एक कथिन परसन था, उस परसन को कोई भी हल ने कर सका, तो सरल वाक के लिए सबसे पहले, सरल में बदल दिया, गनित में एक कथिन परसन को कोई भी हल ने कर सका, गनित में एक कथिन परसन था, और उसे कोई हल ने कर सका, सहयुक्त में, गनित में एक कथिन परसन था, जिसे कोई भी हल ने कर सका, तो यह आपका मिस्र वाक्य के अंदर होगा यह एक वाक्य को हमने तीनों के तीनों में बदल दिया और यही आपका वाक्य प्रिवर्टन कहलाता है तो इसके अंदर आप एक वाक्य और देख सकते हैं एक वाक्य के माध्यम से और समझ लेते हैं इसको फिर आपको अच्छे से और clear हो जाएगा आपके दिमाग में आपके मस्तिक्स में अच्छे से बैठ जाएगा तो इसको भी हम और अच्छे से कर लेते हैं एक और देख लेते हैं वाके फिर आप खुद अभ्यास करोगे थोड़ा सा कथीं है तो जरास लेकिन अभ्यास निरंतर अभ्यास से यह आजएगा इग्सेंट में आपको ऐसे दे दिया जाएगा कि उसने चित्थी पड़ी वैं चल दिया उसने चिठी पढ़ी वह यहां पर पूर्ण विराम लगा देंगे उसने चिठी पढ़ी वह चल दिया तो आपका एक वाक्त है दो वाक्त है उसने चिठी पढ़ी वह चल दिया तो अब इसका पहले हम सरल सरल वाक्त के बनाते हैं किसमें वह चिठी पढ़कर चल दिया वह चिठी क्यों क्योंकि हमें पूरोका लिक्रिया बनाने है चिठी पढ़कर चल दिया या का की इस तरह से कर सकते हैं दूसरी तरह से भी बन सकता है चित्थी पढ़ते ही वह चल दिया दोनों ही ठीक रहेंगे सरल वाक्य के अंदर चित्थी पढ़ते ही वह चल दिया इसी को ले आएंगे यहां से सरल में हो गया यहां से आप सहिक्त में चैसे बदलेंगे क्या ढालेंगे हम भस योजक चिन ने सिंद्ध, अतंतरवाकिय हमारे पास है ही। चिप्ठी पढ़ना और चले जाना। तो इसको किस्चे जोड देंगे? उसने जोगा दो चिप्ठी पढ़ी और क्या जाएगा? उसने चिप्ठी पढ़ी और चल दिया. और चल इसकी हमें जुरूरत नहीं थी इसलिए हटा दिया चल दिया चले जाना और वह आधाना तो यहाँ पर आपका दोस्वत अत्रवाके चले जाना और चिठी को पढ़ना योजक चिन से जुड़ना ये किसी वी उससे जुड़ा नहीं हुआ है इसमें एक मुख्य क्रिया है चिठ अपने मुख्य उसको पुरा कालिक्रिया में ले आए अब आपका तीसरा यही वाक्य मिश्रव वाक्य का संसलेशन इसी वाक्य से उसमें क्या गरें हम व्यादी करंट चिन को जोड़ेंगे तो उसमें क्या जाएगा जैसे ही उसने चिठी पढ़ी इसको पहले किसी जोड़ करेंगे जैसे ही पहले क्योंकि हमने उसका क्या करना है कि कालवाच उसमें आजाएगा तो जैसे ही उसने अब लेंगे उसने चिठी पढ़ी तो अब आगे या तो हम अल्प विराम का प्रियोग कर लेते हैं या हम दूसरे उसका प्रियोग करेंगे किसका व्याधी करंट चिन का जैसे उसने चिठी पढ़ी वह यहां ले आती हूं मैं वह चल दिया ठीक है या विश्यशन अब इसमें या तो अल्प विराम का प्रियोग कर लेते हैं या अल्प विराम की जग हम वैसे ही शब्द का प्रियोग कर लेते हैं, जैसे देखो, एक वाक्या हमारे पास था, उसने चिथी पढ़ी, वह चल दिया, पहले सरल में लेके आए हम, सरल वाक्या में हमने क्या बनाया, वह चिथी पढ़ कर चल दिया, या इस तरह से चिथी पढ़ते ही वह चल दिया, इसम चिठी पढ़ी और चल दिया तो वाक्य की प्रिभाशा यहां पर पूरी हो रही है हमारे पास दो स्वतंत्र वाक्य और योजक से समानादी करण योजक से जुड़े हुए है जैसे उसने चिठी पढ़ी आगे अर्थ नहीं दे रहा है वह चल दिया यह प्रधान इसमें आपको समज में आगया हुगा